बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं साइमा अवैस और आप देख रहे हैं मेरा चैनल वैरायटी ऑफ टेस्ट। आज का व्लॉग जो था वो मैंने डिनर पे बनाया था, तो मैं बताऊंगी आपको कि आपने कैसे अपने डिनर को पहले से बेहतर बनाना है, कैसे अपने डिनर टेस्ट को पहले से डेवलप करना है। सो आपने करना बस ये है कि टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करना है। तो मैंने बनाए थे चिकन पालक और साथ में मैंने zeera rice बनाए थे। तो palak chicken बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पालक ली है, इसको इस तरह से मैंने काट लिया है। सारी पालक को काटने के बाद अब मैं इसको अच्छे तरीके से वॉश करूँगी। चार से पाँच बार आपने इस तरह से पानी से निकाल के इसको वॉश करना है, क्योंकि इसके साथ मट्टी होती है। इसके बाद मैं इसको बॉयल करूँगी। ये देखिए पालक बॉयल हो चुकी है। दूसरी साइड में एक पैन में मैंने ऑयल डाला है और एक बड़े साइज़ का टमाटर जो है उसको मैंने फ्राई किया है। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा गोल्डन होने लगे तो मैंने इसमें 600 ग्राम चिकन डाला है। चिकन का कलर जैसे ही चेंज हो जाए तो अब मैं इसमें वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करूँगी। इसके बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए भूनूंगी। अब जो है मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको काट के मैंने डाल दिया है। टमाटर के सॉफ्ट होने तक अब हम चिकन को जो है वो फ्राई करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये आपका खलूस होता है और आपका खलूस हमारे लिए किसी तोहफे से कम नहीं होता। जैसे हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट होने लगे तो अब इसमें हाफ टेबल स्पून जो है वो मैंने हरी मिर्चों का पेस्ट डाला है। अब जो है वो आ, इसमें मैं बाकी स्पाइसेस जो है वो ऐड, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी डाली है, हाफ़ टी स्पून जो है वो सुरख मिर्चों का पाउडर और हाफ़ टी स्पून ही मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्चों का लाल मिर्चें डाली हैं। इसके बाद हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें सॉल्ट डाला है। पालक जो होती है वो नेचुरली तौर पे थोड़ी सॉल्टी होती है, तो हम इसमें सॉल्ट थोड़ा कम ही ऐड करेंगे, वरना आपके सालन में नमक जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। वन फोर टी स्पून गरम मसाला, वन फोर टी स्पून ही ज़ीरा और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें सूखा धनिया पाउडर जो है वो शामिल किया है। सारे स्पाइसेस को डालने के बाद अब हम इनको अच्छे से भूनेंगे। गोश्त की रेसिपीज़ में भूनने का काम जो है वो सबसे ज़्यादा होता है। जितना भूनेंगे उतना ही इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। कुछ लोगों का चिकन जो है वो उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं बनता, उसकी बेसिक वजह यही होती है कि उसको आपने भूनना कम होता है। सो इसको ज़्यादा से ज़्यादा भूनें। यहाँ पे अगर आपको लगे कि आपके स्पाइसेस नीचे लग रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। पानी ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे से हिलाएंगे।
फाइनली जो है वो हम इसमें अपनी उबली हुई जो है पालक है वो शामिल करेंगे। इसको मैंने ब्लेंड नहीं किया था। ब्लेंड वाला मिक्सचर जो है वो मुझे नहीं पसंद, मैं इसको थोड़ा मोटा रखती हूँ। इसको मैंने हाथ से ही मसल लिया था, तो आपको जैसे पसंद है आप इसको वैसे ही कर लें। दूसरी साइड पे zeera rice बनाने के लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो तो इसमें जो है ये मैंने थोड़ा सा ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा डाला है। सफ़ेद ज़ीरे को थोड़ा सा कड़कड़ाएंगे। जैसे ही इसकी खुशबू आने लगे तो फिर जो है वो हम इसमें जितने आपके चावल हैं उस हिसाब से आप जो है वो इसमें पानी डालें। मैंने एक गिलास चावल लिए हैं तो मैंने उसके हिसाब से इसमें पानी शामिल किया है। पानी डालने के बाद अब जो है वो मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूँगी। सॉल्ट जो है वो मैंने हाफ टेबल स्पून लिया है। अब एक और चीज़ हम इसमें डालेंगे जो कि अगर ये डालेंगे तो आपके चावल जो हैं वो खड़े खड़े और खिले बनेंगे। ये है लेमन जूस। लेमन जूस के साथ आपके चावल जुड़ते नहीं हैं। दूसरी साइड पे हमारी पालक जो है वो पक रही है और देखें इसने अब घी छोड़ना शुरू कर दिया है। इस स्टेज पे आके इसमें मैं दो से तीन चीज़ें शामिल करूँगी। सबसे पहले तो हरी मिर्चें तीन से चार अदद, लेमन जूस। मुझे थोड़ा खट्टा अच्छा लगता है तो अगर आपको नहीं लगता तो आप स्किप कर सकते हैं। ये कसूरी मेथी, कसूरी मेथी और पालक का चोली दामन का साथ है तो इसमें मैं ज़रूर डालती होती हूँ। हमारा पानी उबलना शुरू हो गया है। अब हम इसमें चावल डालेंगे। इसको इसको मिक्स करेंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे। पालक हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। देखें इसका कलर कितना खूबसूरत आया और बिलीव मी ये खाने में बहुत टेस्टी बनी थी। तो आपने भी इसी तरह से रेसिपी को बनाना है तो आपकी रेसिपी भी इसी तरह से बहुत टेस्टी और परफेक्ट बनेगी। दूसरी तरफ हमारे चावल देखें कितने खिले खिले और खड़े खड़े हैं, कोई भी चावल जो है वो जुड़ा हुआ नहीं है। अब हम चावलों को भी निकालेंगे। मैं इसको एक बाउल में निकाल रही हूँ। बाउल में मैं क्यों निकाल रही हूँ ये अभी थोड़ी देर तक आपको पता चलेगा।
इसकी ऊपर वाली सतह जो है वो आपने बिल्कुल स्मूथ रखनी है। ये देखें, अब जिस डिश में हमने प्रेजेंट करना है उस डिश को इसके ऊपर इस तरह से उल्टा रखेंगे और दोनों हाथों से इसको ऐसे पलट देंगे, ऊपर से दबा दबा के, ताकि बाउल के साथ चावल ना जुड़ें, अलग हो जाएं। हम जो है वो इसको उठाएंगे ऐसे एहतियात से। देखें हमारी शेप कितनी प्यारी आई है। मैं हमेशा कहती होती हूँ कि प्रेजेंटेशन पे फोकस किया करें। आपका खाने को प्रेजेंट करने का वे जितना अच्छा होगा, आपका खाना खाने में उतना ही ज़्यादा लजीज और यमी लगेगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर बताएं। खुश रहें, अल्लाह ताला की रहमतों के साए में रहें। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।